इधर बलरामपूर में तिर्थ यात्रियों से भरी बस दुर्गहटना की शिकार हो गई मंगलम टूर एंड ट्रैवल्स की बस दुर्ग जीले से अयोध्या बनारस की और तीर्थ यात्री को लेकर जारी थी बस में करीब पचास तीर्थ यात्री सवार थे जिन में से आठ तीर्थ यात्रियों को मामूली चोट आई है जिने सिविल अस्पताल वोजर फनगर में भरती कराया गया है आनी अंतरिन पिकव व्यान को बचाने और कोहरे की वज़े से हास्सा होने का अंदेशा बताए जा रहा है